Hello students, welcome to AAA Bright Academy. Students, हम अपनी weekly current affair सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज कवर करेंगे 20 से 26 सितंबर के current affairs. सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को बहुत अच्छे से कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं do subscribe channel, press the bell icon. So start करते हैं आज की वीडियो को और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो पहली न्यूज हमारे पास है India and Bangladesh to resume the joint coordinated border patrol. देखिए, अलोंग द बॉर्डर लाइन आपको पता होगा कि हमारे पास बहुत सी इलीगल एक्टिविटीज कंडक्ट की जाती हैं, तो उसको रोकने के लिए यहाँ पर जो कोऑर्डिनेटेड बॉर्डर पेट्रोलिंग है उसको कंटिन्यू करेगा इंडिया और बांग्लादेश। देखिए, जब हम बात करते हैं इंडिया और बांग्लादेश की बॉर्डर की, तो आपको पता होना चाहिए India share its longest land border with which country, so that is with Bangladesh. ठीक है, और बांग्लादेश की जब मैं बात करूं तो अभी आप इनके फाउंडिंग फादर का नाम याद रखिएगा, शेख मुजीबुर रहमान। ठीक है, शेख मुजीबुर रहमान हमारे पास फाउंडिंग फादर कंसीडर किए जाते हैं बांग्लादेश के। ठीक है, और 1971 से ही हम बांग्लादेश की हेल्प करते आ रहे हैं। और यहां पर आप याद रखिएगा इंडिया की तरफ से पेट्रोलिंग में पार्टिसिपेट कौन करेगा, BSF. BSF here means border security force. आपको पता ही होगा होम मिनिस्ट्री के अंडर काम करने वाली एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है बॉर्डर प्रोटेक्शन के लिए, जिसके करंट डायरेक्टर जनरल कौन है, नाम याद रखेंगे राकेश अस्थाना। ठीक है, और ये काम करेंगे along the border guard of Bangladesh. So ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं कि इंडिया ने किस कंट्री के साथ हमारे पास जॉइंट कोऑर्डिनेटेड बॉर्डर पेट्रोलिंग शुरू की है, so that is with Bangladesh. Okay, Bangladesh के साथ हमारी लॉन्गेस्ट लैंड बॉर्डर होने के साथ साथ आपको एक बात और पता होनी चाहिए, बॉर्डर डिस्प्यूट भी था, बॉर्डर को लेकर डिस्प्यूट भी था, जिसको रिजॉल्व करने के लिए इंडिया ने इनके साथ एक एग्रीमेंट किया जिसको बोलते हैं land border agreement with Bangladesh. याद रखेंगे, एक एग्रीमेंट हमने साइन किया था, that is known to be land border agreement with Bangladesh. और इसी के चलते इंडिया ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट भी की थी, हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। सो याद रखना, जो भारत के संविधान में जो हंड्रेड अमेंडमेंट है वो किसको लेकर है, that is with land border agreement with Bangladesh. ठीक है, और आपको मैं बता दूं कि इंडिया के लिए बांग्लादेश इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के साथ कनेक्टिविटी अगर इंडिया को इंप्रूव करनी है सो हमें सी रूट का सहारा लेना पड़ेगा और कहीं ना कहीं हेल्प लेनी पड़ेगी किसकी, बांग्लादेश की। ठीक है, आप मुझे स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, इंडिया ने कई सारे प्रोजेक्ट्स चलाए हैं बांग्लादेश में, जैसे हम कई पोर्ट्स को वहां पर डेवलप कर रहे हैं, लेकिन एक स्पेशल पोर्ट है बांग्लादेश में जिसको इंडिया और जापान मिलकर डेवलप कर रहे हैं। Which port will be developed by India and Japan in Bangladesh, name that particular port. जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। ओके, याद रखेंगे स्टूडेंट, पोर्ट का नाम है पायरा पोर्ट। ठीक है, याद रखेंगे इस पोर्ट को जॉइंटली डेवलप करेंगे कौन कौन, इंडिया एंड जापान। ठीक है, India and Japan Jointly develop Payra port in Bangladesh. तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया और जापान मिलकर एक पायरा पोर्ट को हमारे पास डेवलप कर रहे हैं, आप ये बता दीजिए कौन सी कंट्री में हमारे पास लाई करते हैं, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट न्यूज है हमारे पास, Anil Dhasmana appointed as new chief of NTRO. तो व्हाट इज एनटीआरओ? अभी एनटीआरओ क्या है? That is national technical research organisation, ठीक है, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। अब ये करती क्या है ऑर्गेनाइजेशन? ये टेक्निकल इंटेलिजेंस एजेंसी है, खुफिया जानकारी को इकट्ठा करने के लिए एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी, ठीक है, that is responsible for the geospatial intelligence and satellite imagery. जो सैटेलाइट से हम खुफिया जानकारी इकट्ठा करते हैं दुश्मन देशों के बारे में, उन सबको लेकर हमारे पास इंफॉर्मेशन कलेक्ट करती है एनटीआरओ। सो अब आपको पता चल गया कि एनटीआरओ एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी में से एक है जिसको हमारे पास 2004 में ही रिसेंटली एस्टेब्लिश किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है स्टूडेंट वो न्यू दिल्ली में है, ठीक है। आपको मैं बता दूं इसकी डायरेक्ट रिपोर्टिंग, एनटीआरओ की डायरेक्ट रिपोर्टिंग होती है किसको? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर को, ठीक है। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के साथ मिलकर ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काम करती है NTRO. So national security adviser आपको पता ही होंगे, भारत के recent right now national security adviser कौन है? अजीत डोभाल, जिनको हम जेम्स बॉन्ड ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। देखिए आज की डेट में क्या है स्टूडेंट, ध्यान समझने की कोशिश करना, सैटेलाइट का बहुत जो रोल है वो क्रूशियल हो गया है कि दुश्मन कंट्री पे नजर रखना, ठीक है। देखिए इंफॉर्मेशन ही किसी लड़ाई में आपको एडवांटेज लाती है और इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए आज के लिए <coughs> किस चीज की जरूरत है? सैटेलाइट की जरूरत है। तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं कि इंडिया जो है एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है और basically the project is of DRDO. DRDO का एक प्रोजेक्ट है that DRDO will establish a network of spy satellites. Okay, आप उस प्रोजेक्ट का मुझे नाम बता दीजिए। Under which name the project of DRDO under which network of spy satellites will be established. जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि डीआरडीओ कौन सा प्रोजेक्ट है जिसके थ्रू हम कई सारी सैटेलाइट्स को एस्टैब्लिश करेंगे, स्पाई सैटेलाइट्स को, जासूसी के लिए सैटेलाइट्स को। ओके, याद रखिएगा स्टूडेंट, प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट कौटिल्य, ठीक है। हमारे पास प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट कौटिल्य। सो इस प्रोजेक्ट के तहत, प्रोजेक्ट कौटिल्य के तहत जो डीआरडीओ है, defence research development organisation, sorry sorry defence research development organisation, वो क्या करेगा हमारे पास एक पूरे प्रोजेक्ट को हमारे पास कंटिन्यू करेगा, जिसमें हमारे पास क्या होगा कि network of spy satellites will establish, ठीक है। और अभी इसी के चलते आपको पता होगा एमीसेट नाम की एक सैटेलाइट रिसेंटली इंडिया ने लॉन्च की थी। अभी रिसेंटली इंडिया ने एक एमीसेट स्पाई सैटेलाइट लॉन्च की थी, तो that is a part of project Kautilya, वो प्रोजेक्ट कौटिल्य का ही हमारे पास हिस्सा था। चलिए जी next news, Swasnar, first kind of helmet like ventilator, ठीक है, वेंटिलेशन डिवाइस और यू कैन से वेंटिलेटर। तो किसने बनाया है? हमारे पास international institute of information technology Bhubaneswar ने। तो ये पहली बार है कि हेलमेट लाइक हमारे पास वेंटिलेशन डिवाइस हमने बनाया है, नाम उसको दिया है स्वसनर। तो अब आप ध्यान से सुनिएगा जो क्वेश्चंस आपको बताने चाहिए। पहली बात तो वेंटिलेटर क्या होता है? Ventilator provides breathable ब्रीथेबल ऑक्सीजन, ठीक है, एक तरह से हमारे पास लंग्स को इन और आउट हमारे पास ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए हम वेंटिलेटर का यूज करते हैं। वेंटिलेटर को हम रेस्पिरेटर का नाम भी दे देते हैं। अभी आपको पता होगा कोरोना वायरस के चलते वेंटिलेटर्स की जो डिमांड है वो थ्रू आउट द इंडिया बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारे पास ये फोटो में आप देख सकते हैं, इस तरह से हमारे पास एक नया टाइप का वेंटिलेटर क्रिएट किया गया है। ओके, चलिए आपको मैं एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, ठीक है, जो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक चिंता की चीज़ भी है, चिंता की घड़ी भी लेकर आ गई है। वो क्या, हमारे पास इंडिया में वैक्सीन डेवलप करने का काम नो डाउट कौन करेगा, सीरम इंस्टीट्यूट, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग का काम जो भी होगा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, ठीक है, ये हमारे पास वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग का काम करेगा। इसके लिए इसने वर्ल्ड की कई सारी कंपनीज के साथ टाई अप भी कर लिया, एस्ट्राजेनेका के साथ भी टाई अप कर लिया, ठीक है, और कई कंपनी के साथ इसका टाई अप हो चुका है। तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने अभी क्या कहा है कि अगर इंडिया को अपने हर पेशेंट को वैक्सीन अवेलेबल करानी है, कोविड की वैक्सीन अवेलेबल करानी है, सो इंडिया विल रिक्वायर्ड, हाँ जी, कितना पैसा, 80,000 करोड़, ठीक है, इंडिया को लगभग 80,000 करोड़ रुपीस की रिक्वायरमेंट यहां पर रहेगी, ठीक है, 80,000 करोड़ की। सो अब क्वेश्चन ये उठता है कि हमारी गवर्नमेंट इतना पैसा कैसे मैनेज कर पाएगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए ये है, क्योंकि वैक्सीन दो तीन महीने में आ जाएगी as per the Serum Institute of India. तो मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि who is the current who is the current president of Serum Institute of India? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के करंट प्रेसिडेंट का नाम, जो कि पुणे में है। इंस्टीट्यूट याद रखना, इंस्टीट्यूट कहां है, पुणे में। ओके, नाम याद रखेंगे अदर पूनावाला, ठीक है, अदर पूनावाला हमारे पास प्रेसिडेंट है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के, और इस समय ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग इंस्टीट्यूट है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास cargo ferry vessel MP Lins to Maldives. देखिए हुआ क्या है कि इंडिया ने हमारे पास मालदीव के साथ एक नई सर्विस शुरू की है एमसीपी लिंस के नाम से। सो, अब आप समझिए स्टूडेंट, मालदीव के साथ हम क्या कर रहे हैं, first ever direct cargo ferry service हमने लॉन्च की है। बेसिकली हम मालदीव के साथ अपने रिलेशन स्ट्रेंथन करने की पिछले कुछ सालों से लगातार कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। India provided financial assistance of 250 million, ठीक है, at favourable terms to the government of Maldives. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 250 मिलियन यूएस डॉलर की हमने यहाँ पर फाइनेंशियल हेल्प भी की है मालदीव्स को। मालदीव्स के लिए बात करें तो मालदीव्स की ज्यादातर जो इकोनॉमी है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, टूरिज्म के ऊपर। और just because of corona virus आप समझ सकते हैं कि जो टूरिज्म है वो हमारे पास कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में है और अल्टीमेटली मालदीव्स की कंट्री भी प्रॉब्लम में है। इसके अलावा आपको मैं बता दूं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि हनीन माथो इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसके एक्सपेंशन प्रोजेक्ट के लिए इंडिया जो है वो 800 मिलियन लाइन ऑफ क्रेडिट देगा through Exim bank. Exim bank क्या है, export import bank of India. India का एक बैंक है जो हमारे पास हेल्प करेगा मालदीव्स में हमारे पास एक एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन में। अब मालदीव्स के बारे में कुछ पॉइंट्स जो आपको पता होना चाहिए। पहली बात तो ये, हम मालदीव के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशन चाहते हैं, स्ट्रॉन्ग रिलेशन चाह-, चाहते हैं, इसीलिए हम क्या करते हैं, हर साल उसके साथ एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं यूकोवरीन नाम से। याद रखेंगे, इंडिया और मालदीव्स हर साल एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं। मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम क्या है? यूकोवरीन। पहली बात तो आप ये याद रखेंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें, आ, हमारे पास यहाँ पर लैंग्वेज कौन सी बोली जाती है, सो, अगर यहाँ पर लैंग्वेज की बात करें तो मालदीव्स में दिवेही लैंग्वेज हमारे पास यूज की जाती है, ठीक है। करेंसी यहाँ पर रुफिया है, रुफिया, और कैपिटल यहाँ की है मेल, ठीक है। कैपिटल की बात करूं तो मालदीव्स की कैपिटल है, ठीक है। और यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोले। याद रखेंगे, who is the current president of Maldives, Ibrahim Mohamed Solih. चलिए मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। चलो एक पॉइंट और भी बता दूं कि इसको 1965 में इंडिपेंडेंस मिली थी फ्रॉम यूके, ठीक है, इंडिपेंडेंस फ्रॉम यूके। कौन सी ईयर में हमारे पास मालदीव्स को इंडिपेंडेंस मिली थी? 1965 में, और यूके के कंट्रोल में तब तक हमारे पास रहा था। चलो मेरा क्वेश्चन अब आप लोगों से कि आप जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि लक्षद्वीप जो है that is separated from Maldives by which channel. जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, Lakshadweep group is separated from Maldives by which channel. Okay, याद रखना Lakshadweep group separated from Maldives by 8 degree channel, ठीक है। जो भारत के लक्षद्वीप आइलैंड हैं और वो जो मालदीव से अलग होते हैं वो कौन से चैनल से अलग होते हैं? 8 डिग्री चैनल से। तो ये मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछ लिया जाता है कई बार। चलिए जी नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास DMUC trains to Nepal railways. देखिए अभी क्या हुआ है, Konkan railways handed over two modern diesel electric multiple unit, जिनको हम बोलते हैं डीएमयूसी, ठीक है, ट्रेन्स टू नेपाल, ठीक है। और अब ये जो रेलवेज हैं ये नेपाल के अंदर चलेंगी और ये हमारे पास ब्रॉड गेज लाइन पे चलेंगी, ठीक है। ब्रॉड गेज लाइन पे चलने वाली रेलवेज हैं, कहां से कहां तक रन करेंगी? Jaynagar in Bihar to Kurtha in Dhanusha district, ठीक है। तो ये आप याद रखना कि इंडिया ने भी रिसेंटली कोंकण रेलवे की तरफ से डीएमयूसी ट्रेन इंजन जो है वो बनाकर दिए। इनकी मैन्युफैक्चरिंग किसने की है? इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री चेन्नई ने। सो इंटीग्रेटेड हमारे पास कोच फैक्ट्री है जहां पर रेलवे के वेरियस इंजन्स बनते हैं। तो ये कोच फैक्ट्री हमारे पास कहां है? That is in Chennai, okay. और नेपाल की हम बहुत ज्यादा हेल्प कर ले, करते रहते हैं। और अभी अगर हम बात करें नेपाल को हमने कई तरह की असिस्टेंस प्रोवाइड की थी, वहां पर स्कूल्स बनाने की बात की थी। जबकि नेपाल की अगर हम बात करें, नेपाल एक ऐसी कंट्री बन चुका है राइट नाउ जो कहीं ना कहीं चाइना को फेवर करने लगा ज्यादा। एक टाइम ऐसा होता था कि नेपाल और इंडिया के रिश्ते इतने अच्छे थे कि उनको डिफाइन करने के लिए हम क्या टर्म यूज करते थे?
रोटी बेटी का रिश्ता, ठीक है, रोटी बेटी का रिश्ता जो टर्म है वो यूज की जाती थी टू डिफाइन द इंडिया, ये याद रखना, रोटी बेटी का रिश्ता जो टर्म है वो यूज की जाती थी टू डिफाइन द, हाँ जी, to describe the India Nepal relationship. और हमारे इंडिया और नेपाल के बीच में ऑल्दो एक मिलिट्री एक्सरसाइज हर साल होती है, कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज हर साल हम कंडक्ट करते हैं? सूर्य किरण के नाम से, याद रखेंगे इंडिया और नेपाल हर साल एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं, that is known to be Surya Kiran. लेकिन जो करंट प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली, वो काफी हद तक हमारे पास आपको देख, दिखने को मिलेगा कि वो चाइना को फेवर करते हैं, ठीक है, और कम्युनिस्ट पार्टी है और काफी हद तक अभी चाइना ने उनका लैंड भी एक्वायर कर लिया, लेकिन स्टिल हमारे पास वो क्या कर रहे हैं, वो चाइना को ही फेवर कर रहे हैं। और इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट है, ऑल दो इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर कैसे डिसाइड हुआ था ये भी याद रखना, एक क्वेश्चन बन जाता है ट्रीटी ऑफ सगौली के थ्रू, ठीक है, ट्रीटी ऑफ सगौली होती है 1816 में, और इसके थ्रू हमारे पास आप याद रखिएगा इंडिया और नेपाल के बीच में बॉर्डर जो है वो डिसाइड किया गया था, ठीक है। ऑल दो इंडिया से ही सारा जो ट्रांसपोर्टेशन है, सारा जितने भी इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है वो नेपाल को इंडिया के थ्रू ही मिलते हैं, लेकिन स्टिल वो चाइना को फेवर कर रहा है और कहीं ना कहीं इसमें काफी हद तक गलती है किसकी, केपी शर्मा ओली की, ठीक है, जो लगातार चाइना को सपोर्ट कर रहे हैं। इवन चाइना ने इनकी लैंड हथिया ली, ठीक है, अभी रिसेंटली कुछ न्यूज आई थी, लेकिन केपी शर्मा ओली क्या बोलते हैं कि जो चाइना ने अभी कंस्ट्रक्शन की है वो अपनी खुद की लैंड में की है, लेकिन ये कंप्लीटली क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली और कंप्लीटली चाइना को सपोर्ट कर रहे हैं। चलिए मैं आप, आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, which Indian state, which Indian state share longest border with Nepal? Which Indian state share longest border with Nepal? Which Indian state share longest border with Nepal? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। सो करेक्ट आंसर अगर हम बात करें स्टूडेंट, करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश, ठीक है। भारत का जो उत्तर प्रदेश राज्य है वो सबसे लंबी अं, हमारे पास अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा जो है वो शेयर करता है नेपाल के साथ, और सबसे शॉर्टेस्ट बॉर्डर है वो है वेस्ट बंगाल की, ठीक है। नेपाल के साथ जो सबसे शॉर्टेस्ट लैंड बॉर्डर है किस स्टेट की है वो है West Bengal. Okay, next news की तरफ चलते हैं। Joint secure joint security patrol along the border in Kapilvastu. आप ये देख सकते हैं नेपाल से रिलेटेड एक और न्यूज। तो ऑल दो हमारे रिलेशन थोड़े यहाँ पर स्ट्रैंगल चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या न्यूज आई है कि हमारे पास जॉइंट पेट्रोलिंग होगी along the border in Kapilvastu district. तो याद रखना इंडिया और नेपाल जो है जॉइंट पेट्रोल बॉर्डर कर, बॉर्डरिंग करेंगे हमारे पास अलोंग, हाँ जी, कहां पर, कपिलवस्तु डिस्ट्रिक्ट। तो बस ये इतना याद रख लेना, कपिलवस्तु डिस्ट्रिक्ट में हमारे पास जॉइंट पेट्रोलिंग होगी इंडिया और नेपाल के द्वारा। चलिए जी, नेपाल के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। Next, India first CRISPR COVID test Feluda, ठीक है, हमारे पास एक नया टेस्ट हमारे पास आ चुका है, कोविड को लेकर, और इसको पेपर स्ट्रिप टेस्ट भी कहा जा रहा है। और यहां पर आपको मैं बता दूं कि इस टेस्ट के जो रिजल्ट हैं वो काफी हद तक आपको जल्दी मिल रहे हैं। तो पहले तो आप इसकी फुल फॉर्म याद रखेंगे, F N C A S nine editor limited uniform detection assay, ठीक है, फुल फॉर्म याद रखेंगे। और इसको हमारे पास India first CRISPR that is clustered regulatory interspersed short palindromic repeat test, इस कैटेगरी में इसको रखा गया है और इसको अप्रूवल मिल गया है ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया के द्वारा। अभी तक अगर हम बात करें भारत में टेस्ट कैसे कंडक्ट हो रहे हैं, भारत में टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं आरटीपीसीआर टेस्ट, ठीक है, that is reverse transcription polymerase chain reaction test, याद रखेंगे reverse transcription polymerase chain reaction test जो आरटीपीसीआर टेस्ट है, अभी उसके थ्रू ही हमारे पास इंडिया में जो कोरोना वायरस की डिटेक्शन है वो की जा रही है। तो अभी भी ये भी याद रखना, पेपर में इसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, आरटीपीसीआर, ठीक है, फुल फॉर्म मैंने ऑलरेडी आपको बता दी। इसके अलावा आप ये भी याद रखना कि हमारे पास ये जो डेवलपमेंट है इस टेस्ट की, ये जो नया टेस्ट आया है वो किसके द्वारा की गई है, सीएसआईआर के द्वारा, ठीक है। सीएसआईआर हमारे पास एक इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट बॉडी है, centre for scientific council of scientific and industrial research के नाम से हम इसको जानते हैं, जो हमारे पास इंडस्ट्रियल रिसर्च को लेकर बेसिकली काम करती है और ये आजादी से पहले से ही हमारे पास काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशन है। सीएसआईआर के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि सीएसआईआर 1942 से हमारे पास काम कर रही है और ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको मोस्ट इनोवेटिव ऑर्गेनाइजेशन में से एक, भारत की इनोवेटिव ऑर्गेनाइजेशन में से एक माना जाता है, ठीक है। सो आपको ये भी याद रखना है कि जो कोविड वायरस है, कोरोना वायरस है, वो हमारे पास आरएनए वायरस है। आरएनए वायरस याद रखना, ठीक है, कौन सा वायरस है, आरएनए वायरस। और ये जो नया टेस्ट आया है स्टूडेंट, ये हमारे पास आ, सस्ता भी है और साथ ही साथ हमारे पास आपको मैं ये भी बता दूं कि सस्ता होने के साथ साथ इसका रिजल्ट भी हमारे पास बहुत तेजी से आपको मिलेगा। तो इसके इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग के लिए एग्रीमेंट किससे साइन हुआ, Tata Sons private limited, and यहां पर टाटा ग्रुप क्या करेगा, इसको मैन्युफैक्चर करेगा। तो ये भी आपने याद रखना है कि भारत में जो नया टेस्ट आया है कोविड नाइनटीन का, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कौन सा ग्रुप आ गया है, टाटा ग्रुप, जिसके करंट चेयरमैन कौन है, N Chandrasekaran. Do remember who is the current chairman of Tata group, N Chandrasekaran. बहुत से स्टूडेंट्स को लगता है रतन टाटा, वो गलत है, ठीक है, N Chandrasekaran is the current chairman of Tata group. चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं स्टूडेंट, आप जल्दी से कमेंट सेक्शन मुझे कमेंट करके बता दीजिए। सीएसआईआर की मैंने बात की, ठीक है, that is council of scientific and industrial research, who is the current president of CSIR, ये मैंने क्लास में बताया हुआ है, आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए, who is the current president of CSIR, CSIR के करंट प्रेसिडेंट कौन है?
ओके, सिंपल सा क्वेश्चन था, याद रखेंगे सीएसआईआर के प्रेसिडेंट हमेशा कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, यानी कि राइट नाउ कौन है? नरेंद्र मोदी, ठीक है। अगर आपसे सीएसआईआर के प्रेसिडेंट का नाम पूछा जा रहा है तो इनडायरेक्टली आपसे प्राइम मिनिस्टर का नाम पूछा जा रहा है, क्योंकि हमेशा क्या होता है कि हमारे पास जो भी प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो सीएसआईआर के प्रेसिडेंट माने जाते हैं। तो अगर कभी भी सीएसआईआर के प्रेसिडेंट के बारे में पूछा जाए तो याद रखना आपसे करंट प्राइम मिनिस्टर का नाम पूछा जा रहा है इनडायरेक्टली, जो कि बहुत ईजी क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Narendra Modi won the IG Nobel Prize 2020। अब ये थोड़ा सा ना नोबल, इसको नोबल प्राइज से हमारे पास मत कंफ्यूज कर देना, ठीक है, ये बात याद रखना, इसको आप नोबल प्राइज से कंफ्यूज मत कर देना। तो जब मैं इसकी बात करता हूँ आईजी नोबल प्राइज की, तो एक तरह से याद रखना ये सार्केस्टिक वे में एक तरह से वो हमारे पास दिया जाता है कि लाइक पहले आपको ये उस चीज, उन चीज़ों के लिए दिया जाता है कि जिन चीज़ों के बारे में लोगों ने पहले समझा कि ये फनी है और बाद में उनको रियलाइज हुआ कि ये बहुत ही एक बड़ी चीज़ थी। तो यहाँ पर आप देखिएगा नरेंद्र मोदी को हमारे पास आ, किस लिए मिला है? इससे पहले अटल बिहारी वाजपेयी को मिला था क्योंकि उन्होंने हमारे पास न्यूक्लियर बम का टेस्ट किया था। आप समझ लीजिए कि 1998 में हमारे पास पीस अवार्ड, पीस अवार्ड दिया गया था अटल बिहारी वाजपेयी को क्योंकि उन्होंने न्यूक्लियर बम का टेस्ट किया था। तो आप समझ रहे हैं ना कि ये it's a kind of sarcastic kind of award जो कि 1991 में ये आईजी नोबल अवार्ड कब से हुआ था? 1991 में। इसको नोबल अवार्ड से एक तरह से कंफ्यूज मत कर लेना, नोबल अवार्ड कुछ अलग चीज है हमारे पास, ठीक है, नोबल प्राइज कुछ डिफरेंट है, ये आईजी नोबल है, ठीक है। 1991 में शुरू हुआ था और ये कहां दिया जाता है? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, ठीक है। तो यहां पर प्राइम मिनिस्टर को क्यों दिया गया अवार्ड? आप देख सकते हैं कि 2020 फॉर पीस, यहां पर भी नरेंद्र मोदी जी को पीस के लिए अवार्ड दिया गया। Having their diplomats superiorly ring others doorbell in the middle of night and then run away before anyone had a chance to answer the door. So Pakistan और इंडिया के बीच में आपको पता है टेंशन एक्सेलरेटेड है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं, और नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट को यहाँ पर पीस के लिए अवार्ड दिया गया जी। तो बस इतना याद रख लेना कि किस इंडियन लीडर को आईजी नोबल अवार्ड 2020 मिला है, that is prime minister Narendra Modi. सीधा सीधा क्वेश्चन अगर पूछा गया तो इसके अलावा इसमें और कुछ बताने के लिए नहीं है। चलिए नेक्स्ट, कैबिनेट अप्रूव्ड। देखिए ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज में से एक है, that is one of the important news. So जो कैबिनेट है that approved hike the MSP. What is MSP? That is minimum support price for RMS 2021-2022. What is RMS? So देखिए cabinet committee on economic affairs, पहले तो फुल फॉर्म याद रखेंगे, that is CCEA, that is cabinet committee on economic affairs, chaired by the Prime Minister Modi, has approved the increase in minimum support prices all mandatory rabi crops. Rabi crops के लिए प्रधानमंत्री जी ने क्या किया है कि जो cabinet committee on economic affair ने क्या किया है, एमएसपी को बढ़ा दिया है। सो एमएसपी होता क्या है जिसको भी बढ़ाया गया है? देखिए हर हमारे पास हर फसल का तो नहीं, मार्केट में हमारे पास कुछ फसलें ऐसी हैं जिनके लिए गवर्नमेंट एमएसपी देती है। एमएसपी का मतलब क्या है कि किसान जब भी उन फसलों को मार्केट में बेचने के लिए जाएगा तो उस रेट से बिलो वो फसल को हमारे पास नहीं बेचेगा। मतलब कि एक मैकेनिज्म, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है जिसमें फार्मर को प्रोटेक्शन दी जाती है, ठीक है, ताकि उसकी क्रॉप का जो एक मिनिमम रेट है उसे मिल सके। That is known to be minimum support price, ठीक है। अब देखो रबी सीजन क्या होता है, पहले तो आप ये समझो। रबी सीजन के लिए यहां पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसको हमारे पास 1.5 टाइम्स बढ़ा दिया गया है on the recommendation of Swaminathan commission. अब ये स्वामीनाथन कौन है, यहां पर बात हो रही है एम एस स्वामीनाथन की। याद रखना किसकी बात हो रही है, एम एस स्वामीनाथन की। So who is M S Swaminathan? तो he is known to be the father of, हाँ जी, father of green revolution in India, ठीक है, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है इनको, हरित क्रांति के जनक। ओके, तो उन्होंने एक रिपोर्ट दी थी कि फार्मर की हालत को आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो उनकी रिपोर्ट को मानते हुए यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि 1.5 टाइम्स हम क्या करने जा रहे हैं, हम यहाँ पर रबी क्रॉप्स का जो एमएसपी है वो बढ़ाने जा रहे हैं। अल्टीमेटली फार्मर को बेनिफिट यहाँ पर होगा। और यहाँ पर आप एक स्कीम का नाम याद रखेंगे, प्राइम मिनिस्टर आशा, ठीक है। What is prime minister Asha? That is प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान, ठीक है। फुल फॉर्म याद रखेंगे प्रधानमंत्री आशा की, दैट इज प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान। अब ये रबी क्रॉप्स क्या होती है, अब ये समझ लो। देखो तीन तरह की मेन क्रॉप्स होती हैं फार्मर को लेकर, फार्मर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको मैं बता देता हूं, या गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले आ जाती है रबी क्रॉप्स। रबी क्रॉप्स की जब मैं बात करता हूं, याद रखना अक्टूबर से दिसंबर तक इनको सोन किया जाता है, मतलब कि इनको एक तरह से बीजा जाता है, हिंदी में कहें तो सोन किया जाता है। और हार्वेस्टिंग कब होती है, अप्रैल टू जून। रबी क्रॉप्स की जब मैं बात करता हूं तो इनको सोन कब किया जाता है, अक्टूबर टू दिसंबर। हार्वेस्टिंग कब होती है, अप्रैल टू जून। कौन कौन सी होती है रबी क्रॉप्स, तो आप देख सकते हैं हमारे पास। सो, यहाँ पर ग्राम है, मस्टर्ड है, मसूर है, पीस है, पोटैटोज है, ये सब हमारे पास इस कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। और स्पेशली अगर हम बात करें दैट इज वीट, जो हमारे पास गेहूं है वो रबी क्रॉप्स में हमारे पास आती है। अभी अगर हम बात करें खरीफ की, खरीफ क्रॉप्स जो दूसरी कैटेगरी है रबी के बाद वो है खरीफ क्रॉप्स। अब खरीफ क्रॉप्स का जो सोन का टाइम होता है, जब उन्हें उगाने का टाइम होता है, वो होता है जून से जुलाई, मतलब कि जो बीजा जाने, हिंदी में कहूँ तो बीजा जाना, सोन करने का टाइम होता है वो होता है जून से जुलाई। हार्वेस्टिंग का सीजन कब होता है, कटाई का टाइम कब आता है, सितंबर टू अक्टूबर। इसमें कौन कौन सी फसलें आएंगी वो आप याद रखिएगा, कौन कौन सी फसलें आएंगी, स्पेशली राइस है, ठीक है, चावल है, मक्का है, मेन ये प्रोडक्ट्स हमारे पास होते हैं। फिर हमारे पास एक थर्ड टाइप आ जाती है, दैट इज जायद क्रॉप्स, ठीक है, रबी, खरीफ और जायद क्रॉप्स। जायद क्रॉप्स में आप सीजनल जो हमारे पास फ्रूट्स हैं, ठीक है, वेजिटेबल्स हैं, उनको आप काउंट कर सकते हो। चलो आपसे मैं, आप, आप मुझे बता दो कि जायद क्रॉप्स का सोन एंड हार्वेस्टिंग टाइम कब से कब होता है, जल्दी से बता दो, सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं। जायद क्रॉप का सोन और हार्वेस्टिंग का टाइम कब होता है?
ओके, याद रखना स्टूडेंट, हमारे पास हार्वेस्टिंग और सोन का टाइम कब होता है? मार्च टू जुलाई, ठीक है। जायद क्रॉप के लिए हमारे पास जो टाइम यूज किया जाता है that is March to July, ठीक है, याद रखना जायद क्रॉप। ओके, अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूं कि आ, हमारे पास प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना एक इंपॉर्टेंट स्कीम है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। फसलों को इंश्योरेंस प्रोवाइड करने के लिए स्कीम चलती है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, जिसमें आपको मैं प्रीमियम बता देता हूं। प्रीमियम क्या होता है? प्रीमियम का मतलब जो पैसा फार्मर को पे करना पड़ेगा इंश्योरेंस के लिए। तो यहां पर याद रखना अलग क्रॉप के अकॉर्डिंग ये फिक्स किया गया है, जैसे two percent for rabi crops, rabi crops के लिए जो हमारे पास प्रीमियम रहेगा वो टू परसेंट है, वन पॉइंट फाइव परसेंट रहेगा किसके लिए? खरीफ क्रॉप्स के लिए, जो खरीफ क्रॉप्स हैं उनके लिए रहेगा one point five percent and five percent for horticulture. Horticulture का मतलब होता है फल और सब्जियां। तो ये चीज याद रखना, फुल फॉर्म याद रखना एफबीवाई की, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। फुल फॉर्म याद रखेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास book voices of the dissent. देखिए इंडिया के एक जानी मानी राइटर हैं रोमिला थापर, हिस्टोरियन है, उनकी एक बुक आई है वॉइसेस ऑफ द डिसेंट। सीधा सीधा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, सीधा सीधा क्वेश्चन। इस बुक में उन्होंने मेनली फोकस किया है ग्रुप्स लाइक जैन को, बुद्धिज्म को और आजीविकास को, who were collectively known as, इनको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया, इन सबको कलेक्टिवली हम क्या बोलते हैं? श्रमन्स। इन सबको हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं? श्रमन्स। देखिए अगर स्टूडेंट आप हिस्ट्री को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे आपको पता चलेगा कि हमारे पास जो जैनिज्म है, बुद्धिज्म है एंड आजीविका सेक्ट है, वो आपको ऑलमोस्ट एक ही टाइम पर इवॉल्व होता हुआ आपको दिखाई देगा, ऑलमोस्ट सेम टाइम पीरियड इनका रहता है। जैसे कि अगर हम बात करें जैनिज्म को लेकर तो तीर्थंकर यहाँ पे हुआ करते थे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट तीर्थंकर थे लॉर्ड महावीरा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट तीर्थंकर जैनिज्म से रिलेटेड लॉर्ड महावीरा, बुद्धिज्म से रिलेटेड आपको पता ही होंगे गौतम बुद्धा, ठीक है। चलो आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप मुझे स्टूडेंट आजीविका सेक्ट के रिलेटेड बता दीजिए कि आजीविका सेक्ट को शुरू करने वाले इंपॉर्टेंट पर्सन कौन थे? Who is known to be the founder of Ajivika sect? Okay, याद रखना आजीविका सेक्ट को, ये क्वेश्चन कई एग्जाम्स में पूछा गया है। आजीविका सेक्ट को शुरू करने वाले जो हमारे पास पर्सन थे वो थे मखली कोसाला, ठीक है। Makkhali Gosala known to be the founder of Ajivika sect, ठीक है।
तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है, ठीक है। जैनिज्म बुद्धिज्म का सबको पता ही होता है, इंपॉर्टेंट आजीविका से रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन बनता है। फिर हमारे पास वर्ल्ड राइनो डे, ठीक है, rhino, world rhino day, so September 22 को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड राइनो डे। तो याद रखना स्टूडेंट इसमें एक पॉइंट कि हमारे पास इंटरनेशनल वर्ल्ड राइनो डे 22 सितंबर को ऑब्जर्व किया गया और वर्ल्ड में बहुत सारे राइनोज आपको देखने को कहाँ मिलेंगे, एक सिंगल एक जगह पर, that is Kaziranga national park, ठीक है, बहुत ही फेमस है वन हॉर्न राइनोज के लिए, ठीक है, Kaziranga national park famous for one horn rhinos. Okay, एक चीज और थीम यहां पर याद रखेंगे, five rhino species for ever, ठीक है, थीम जो रहेगी five rhino species for ever. अच्छा, काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में बता देता हूं, ये तो पता ही होगा सबको, Kaziranga national park is in the state of Assam, ठीक है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये। ये कैसे इतना इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क एग्जिस्टेंस में कैसे आया, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आपको पता होगा कि भारत के एक फेमस वॉइसरॉय हुआ करते थे लॉर्ड कर्जन, सुना होगा नाम, बंगाल का विभाजन कराया था उन्होंने, ठीक है। तो लॉर्ड कर्जन जो है, जब इंडिया के वॉइसरॉय होते हैं तो उनकी वाइफ होती है मैरी कर्जन। तो मैरी कर्जन को पता चलता है कि ये जो असम वाला area that is famous for, हाँ जी, वन हॉर्न राइनोस, राइनोस के लिए फेमस है। तो वो देखने जाती है वहां पे राइनोस, तो उन्हें कोई राइनो नहीं दिखाई देता। तो वो गुस्से में आकर बोल देते हैं कि अब से इस एरिया को प्रोटेक्शन में लो। तो तब से हमारे पास क्या होता है कि 1905 में, 1905 में उस एरिया को प्रोटेक्शन में लिया जाता है। और इस तरह से हमारे पास क्या होता है कि एक नया आपको नेशनल पार्क देखने को मिलता है over the period of time, that is known to be Kaziranga national park. चलो, that is famous for big five species, ठीक है, that is famous for mainly five species, पांच अलग अलग प्रजातियों के लिए, सिर्फ वन हॉर्न राइनोस के लिए नहीं, पांच अलग अलग प्रजातियों के लिए हमारे पास फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। कौन कौन सी हमारे पास प्रजातियां? सबसे पहले तो हमारे पास राइनो, राइनोसोरस के लिए फेमस है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें बंगाल टाइगर के लिए फेमस है, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी में से एक है बंगाल टाइगर को लेकर। बंगाल टाइगर बहुत बड़े लेवल पे मिलेंगे आपको हमारे पास काजीरंगा नेशनल पार्क में। बात हो रही है काजीरंगा नेशनल पार्क की। फिर हमारे पास वाइल्ड वाटर बफेलो, ठीक है, फिर हमारे पास मिलता है वाइल्ड वाटर बफेलो। फिर एशियाटिक एलिफेंट, एलिफेंट का नंबर भी बहुत बड़े लेवल पे है, ठीक है, in the Kaziranga national park. चलो आप फिफ्थ एनिमल मुझे बताइए जल्दी से कमेंट करके कि name the fifth animal big of the big five of Kaziranga. Kaziranga में पांच स्पीसीज बहुत बड़े लेवल पे आपको देखने को मिलते हैं जिनको बोलते हैं big five of Kaziranga. Name the last species. Okay, that is what, that is swamp deer, याद रखना Swamp deer. Swamp deer आपको देखने को मिलेगा हमारे पास काजीरंगा नेशनल पार्क में। तो Kaziranga national park is basically in Assam, famous for rhino, Bengal tiger, wild water buffalo, elephant and swamp deer. तो इन्हीं को बोला जाता है बिग फाइव ऑफ, ठीक है, बिग फाइव ऑफ काजीरंगा, ठीक है, बिग फाइव ऑफ काजीरंगा, इन पांच चीजों को बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास first state with policies on ethical artificial intelligence and blockchain technology. देखिए तमिलनाडु स्टेट, जहां के सीएम कौन है, ई के पलानीस्वामी, ठीक है। तो हमारे पास उन्होंने क्या किया है, रिलीज किया है एक नई policy, Tamil Nadu cyber security policy 2020, Tamil Nadu blockchain policy 2020 and Tamil Nadu safe and ethical artificial intelligence policy. इन तीनों को नाम दिया गया है एबीसी पॉलिसी। निकनेम क्या दिया गया है, एबीसी पॉलिसी। तो मैं आपसे पूछ सकता हूं एबीसी पॉलिसीज किस स्टेट ने रिसेंटली लॉन्च की है? सो दैट इज तमिलनाडु। ये पॉलिसीज किसको लेकर है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को लेकर है, ठीक है, और एथिकल सिस्टम को लेकर है, बेसिकली नेट के ऊपर जो होता है। तो फर्स्ट स्टेट है भारत के अंदर जिसने हमारे पास कुछ ऐसे हमारे पास नए बिल्स पास किए हैं, ठीक है, पॉलिसीज लेकर आए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एथिकल हैकिंग को लेकर। देखिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का आज की डेट में बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है बड़, बड़े लेवल पर, और सबसे परफेक्ट एग्जांपल ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का क्या था, बिटकॉइन। सबसे पहले बड़े लेवल पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज कहाँ हुआ, बिटकॉइन में। आज की डेट में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का बहुत जगहों पर यूज हमारे पास आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इसी के चलते एनपीसीआई ने एक प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था डिजिटल हमारे पास ट्रांजैक्शंस को लेकर, वज्र प्लेटफॉर्म। सो वज्र प्लेटफॉर्म जो है, जो हमारे पास एनपीसीआई ने लॉन्च किया था to promote the digital transactions in India, वो भी किसके ऊपर बेस्ड है, that is also based on blockchain technology. किसके ऊपर बेस्ड है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। NPCI here means National Payment Corporation of India. So काफी सारी चीजें हैं हमारे पास किससे रिलेटेड, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, और नीति आयोग अभी काम कर रहा है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का हम यूज वेरियस जगहों पर कर सकें। देखिए अगर हम बात करें तमिलनाडु की, तमिलनाडु ने सब किया। तमिलनाडु के गवर्नर का नाम याद रखना, who is the current governor of Tamil Nadu, Banwari Lal Purohit, ठीक है, याद रखना, who is the current governor, Banwari Lal Purohit current governor हैं तमिलनाडु के। और एक चीज और याद रख लेना कि यहाँ की एक बहुत ही फेमस चीज है तमिलनाडु की, जिसको लेकर पेपर में बार बार क्वेश्चन आता है, that is what, that is Bharatanatyam, ठीक है, भारतनाट्यम जो कि हमारे पास इंडिया का एक क्लासिकल डांस फॉर्म है। So Bharatanatyam related to which state, याद रखिएगा Bharatanatyam related to the state of Tamil Nadu. Simple सा क्वेश्चन है, ठीक है, फेमस डांस फॉर्म है हमारे पास तमिलनाडु से, बार बार पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। फिर हमारे पास RBI appoint A K Dikshit as new administrator of PMC bank, ठीक है। अब ये पीएमसी बैंक की मैं बात करूं, that is Punjab and Maharashtra cooperative bank limited. तो ये काफी प्रॉब्लम में था, इसके अंदर कई सारे गड़बड़ियां देखने को मिली थी आरबीआई को, तो आरबीआई ने इसका एडमिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले लिया था। देखिए कोऑपरेटिव बैंक्स की अगर मैं बात करूं, इफ यू टॉक अबाउट, पहले चलो पीएमसी की बात कर लेते हैं, पीएमसी बैंक की। ये हमारे पास 1984 में पीएमसी बैंक एस्टेब्लिश हुआ था, और देश के बड़े कोऑपरेटिव बैंकों में से एक है जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। पहली बात तो ये याद रखना, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अभी ए के दीक्षित हमारे पास यहाँ पर नए एडमिनिस्ट्रेटर बने हैं, तो ये भी आपको पता चलेगा कि who is the new administrator of PMC bank, A K Dikshit. चलो अब हम थोड़ा सा बात करते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स के बारे में। तो भारत में आप याद रखिएगा जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं उनको कंट्रोल किया जाता है आरबीआई के द्वारा, ठीक है। Under the cooperative society act regulated, under the cooperative society act ये एस्टेब्लिश होते हैं और आरबीआई इनको कैसे कंट्रोल करता है, regulated by the banking regulating act of 1949, banking regulating act of 1949 के थ्रू इनको रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा आपको मैं बात बताऊं तो यहां पर अभी रिकमेंडेशन आई थी आर गांधी की, ठीक है। R Gandhi one of the former RBI governor, उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी कि जितने भी भारत में कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, जितने भी भारत में कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स, उन सबको, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को हमारे पास स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट कर दो। तो आपने याद रखना है कौन से बैंकों को स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट करने के लिए आर गांधी, जो कि फॉर्मर डेप्यूटी गवर्नर थे आरबीआई के, अब नहीं है फॉर्मर डेप्यूटी गवर्नर, तो उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी। तो उन्होंने कहा था कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स जो हैं, जो हमारे पास, उनको स्मॉल फाइनेंस बैंक में <coughs> कन्वर्ट कर दो, ठीक है। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक हमारे पास न्यू टाइप के बैंक है जो अल्टीमेटली स्मॉल फाइनेंसेस के लिए काम करते हैं, नाम से ही पता चल रहा है, फाइनेंशियल इंक्लूजन को स्ट्रेंथन करते हैं, ठीक है। और चलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से एक क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए। Name the first cooperative bank converted into small finance bank recently. Bharat का पहला कोऑपरेटिव बैंक जो अभी रिसेंटली स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट हुआ है। ओके, याद रखना शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है, शिवालिक मर्केंटाइल कोऑपरेटिव बैंक ये भारत का पहला ऐसा कोऑपरेटिव बैंक है जिसको आरबीआई के अप्रूवल के बाद स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट होने का चांस मिला है। अगर कोई बैंक कोऑपरेटिव बैंक से स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट होता है तो उसको फिर पूरे भारत में अपनी ब्रांचेस खोलने की आजादी मिल जाती है, उसको लिमिटेड एरिया में काम करने की रिक्वायरमेंट नहीं है और उसके पास ज्यादा अपॉर्चुनिटीज उसको मिलेंगी अगर वो अपने आप को स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट करता है। और याद रखना किसकी रिकमेंडेशन थी, किसका सुझाव था कि भारत में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को मैं स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट कर देना चाहिए, वो थे R Gandhi, former deputy governor of RBI. और अगर हम अभी बात करें who is the current governor of RBI, Shaktikanta Das, पता ही होगा आप लोगों को। शक्तिकांता दास जो है, सिंपल सा क्वेश्चन है, Shaktikanta Das current governor of RBI. एक छोटा सा पॉइंट और याद रख लेना कि ट्विटर के ऊपर ट्विटर के ऊपर सबसे ज्यादा फॉलो किया जाने वाला जो सेंट्रल बैंक है, ट्विटर के ऊपर सबसे ज्यादा फॉलो किया जाने वाला जो सेंट्रल बैंक है that is the central bank of India, that is RBI. Okay, RBI सबसे ज्यादा फॉलो किया जाने वाला सेंट्रल बैंक है ऑन ट्विटर। अभी ये रिसेंटली न्यूज में था ये चीज, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास UNEP green ambassador in India. UNEP that is United Nation Environment Programme. UN की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएनईपी, जो कि हमारे पास एस्टेब्लिश कब हुई थी? 1972 में। That is establish in the year 1972, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी में। याद रखना नैरोबी इज इन केनिया, ठीक है। हेडक्वार्टर याद रखना यूएनईपी का हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी केनिया में। अभी न्यूज क्या है, न्यूज समझिए। देखिए दैट इज खुशी चिंदलिया, ठीक है, a 17 year old girl child from Surat Gujarat has been appointed as regional ambassador. तो आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत से किसको यूएनईपी ने अपना रीजनल एम्बेसडर अपॉइंट किया है, तो वह है खुशी चिंदलिया, जो कि बड़ी इंटरेस्टेड है नेचर की कंजर्वेशन में, एनवायरनमेंट में, और उनके एफर्ट से उनको ये मुकाम हासिल हुआ कि यूएनईपी ने उनके एफर्ट्स को देखते हुए उनको अपना रीजनल एम्बेसडर अपॉइंट किया है, ठीक है। और याद रखेंगे फिफ्थ ऑफ जून को, 5 जून को हम ऑब्जर्व करते हैं world environment day. Do remember fifth of June को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, ठीक है। सो ये डे इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखेंगे। चलिए आपसे मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं कि who is the UNEP goodwill ambassador in India. UNEP की गुडविल एम्बेसडर इंडिया में कौन है? UNEP goodwill ambassador in India, okay, याद रखना Dia Mirza, goodwill ambassador of UNEP in India कौन है? दिया मिर्जा। चलिए जी आगे चलते हैं। President of Belarus sworn in for the six time. देखिए बेलारूस की जब मैं बात करता हूं तो एक इंपॉर्टेंट कंट्री है हमारे पास, ये यूरोप और रशिया के बीच में आपको दिखाई देगी, और यहां पर six time six time president कौन बने हैं हमारे पास, नाम याद रखिएगा अलेक्जेंडर लकेशकेंको, ठीक है। How to pronounce, I don't know exactly how to pronounce this particular name, so but आप याद रखेंगे कि six time he became the president, ठीक है। तो अपने आप में एक रिकॉर्ड यहाँ पर बन गया। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली, बेलारूस के नेम, उस पर्सन का नाम बताइए जो सिक्स टाइम अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट बने हैं। बेलारूस की बात करूं तो यहाँ पर जो कैपिटल है, if you talk about the capital of Belarus that is Minsk, ठीक है। करेंसी जो यूज की जाती है दैट इज रूबल, ठीक है, बेलारूस रूबल यहां पर यूज की जाती है। और याद रखिएगा हमारे पास बेलारूस किससे अलग हुआ था, गॉट सेपरेटेड फ्रॉम, ठीक है, सेपरेट किससे हुआ था, सेपरेटेड फ्रॉम यूएसएसआर, यूएसएसआर का पहले पार्ट हुआ करता था। 1991 में, 1991 में ये हमारे पास यूएसएसआर से अलग हुआ था, तो यूएसएसआर का विघटन हो गया था, ठीक है। चलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं मैं, ठीक है, वैसे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप मुझे यूएसएसआर का, यूएसएसआर की फुल फॉर्म बता दीजिए बस, full form of USSR, full form of USSR. Okay, USSR की फुल फॉर्म याद रखना बिल्कुल सिंपल है स्टूडेंट, दैट इज, हाँ जी, Union of Soviet Socialist Republic, ठीक है, Union of Soviet Socialist Republic. चलिए नेक्स्ट हमारे पास डीआरडीओ से रिलेटेड न्यूज है। What is DRDO? सो कुछ बच्चे जो नए होंगे उनको नहीं पता तो उनको मैं बता दूं, सिंपल सी है वैसे तो चीज ये, that is Defence Research Development Organisation, ठीक है। डीआरडीओ की फुल फॉर्म याद रखना, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये वो संस्था है स्टूडेंट जो भारत के लिए विभिन्न डिफेंस के इक्विपमेंट बनाती है, ठीक है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये ऑर्गेनाइजेशन हमारे पास याद रखिएगा एस कब से काम कर रही है भारत के लिए, अगर हम बात करें नाइनटीन, ये 1958 से भारत के लिए काम कर रही है। The organisation working for India from 1958, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में, ठीक है, हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। और इसके करंट जो हेड हैं, चेयरपर्सन है, वो कौन है? जी सतीश रेड्डी। इसके करंट चेयरपर्सन कौन है? जी सतीश रेड्डी। ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन इसका हो गया। अब न्यूज पे आ जाते हैं, ठीक है। DRDO successfully conducted the test flight of Abhyas. So what is Abhyas? That is high speed expendable aerial target. तो ये क्या कर सकता है, हमारे पास किसी भी, हमारे पास जो जो हमारे पास इंडिया की तरफ कोई भी मिसाइल मूव कर रही है उसको हमारे पास हिट कर सकता है, उसको इन बिटवीन जो फ्लाइट है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो इंडिया जो है पिछले कुछ टाइम से इसी चीज पर काम कर रहा है कि हम अपना एक डिफेंस मैकेनिज्म बना सकें, ठीक है, मिसाइल डिफेंस सिस्टम बना सकें, हमारा खुद का एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम हो। जैसे अगर हम बात करें अलग अलग कंट्रीज का अलग अलग मिसाइल डिफेंस मैकेनिज्म होता है। जैसे इसराइल की हम बात करें तो इसराइल का आयरन डोम नाम से, याद रखना, आयरन डोम नाम से मिसाइल डिफेंस सिस्टम किसका है? इसराइल का है। तो इस तरह से इंडिया ने भी अपना रिसेंटली अभी मिसाइल डिफेंस सिस्टम बनाया है। आप जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि इंडिया के मिसाइल डिफेंस सिस्टम का नाम क्या है। Name the India's missile defence system.
बिल्कुल सिंपल है student, that is BMD system. India के जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम का नाम है वो है बीएमडी सिस्टम, जो इंडिया ने खुद बनाया है, that is ballistic missile defence system. India ने जो खुद का मिसाइल डिफेंस सिस्टम बनाया उसका नाम याद रखेंगे BMD system, that is ballistic missile defence system. Next हमारे पास government raise limit for the use of SDRF funds by the state. So what is SDRF? That is state disaster response fund. तो यहां पर क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 35% से उसको इंक्रीज करके 50% कर दिया, क्योंकि आपको पता है कि कोविड के चलते हमारे पास बहुत डिफरेंट तरह की प्रॉब्लम्स जो है फेस करनी पड़ रही हैं स्टेट्स को, तो इसी के चलते यहाँ पर ये डिसीजन लिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। और अल्टीमेटली यहाँ पर मीटिंग हुई थी और मीटिंग को लीड कौन कर रहे थे? नरेंद्र मोदी। याद रखेंगे state disaster response fund constituted under the section 48 of 1A of disaster management act 2005। Okay, चलिए आपको मैं कुछ एक दो पॉइंट्स और यहाँ पर स्टूडेंट बताना चाहूंगा। अभी कई तरह के फंड्स जो हैं अभी हमें देखने को मिल रहे हैं, जैसे सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी में फंड कौन सा है, that is PM cares fund. ये बहुत कंट्रोवर्सी में रहा था क्योंकि ट्रांसपेरेंसी नहीं थी पीएम केयर फंड्स में, ठीक है, लोगों ने डोनेशन दी। So what is PM care fund full form? That is prime minister citizen care and assistance, that is prime minister citizen care and assistance emergency situation fund. याद रखिएगा, पहले तो फुल फॉर्म याद रखिएगा, prime minister citizen assistance relief in emergency situation fund, ठीक है। तो इसमें हमारे पास इस पीएम केयर्स फंड के हेड कौन है? खुद प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। और इसमें तीन मेंबर्स है, याद रखना। पीएम केयर फंड के ऊपर आपको पेपर में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। इसमें टोटल कितने मेंबर्स हैं? Three members apart from prime minister, prime minister को छोड़कर दो मेंबर तो मैं आपको बता देता हूं, बड़े सिंपल हैं, वो तो गेस करना बहुत सिंपल है। वन इज होम मिनिस्टर यानी कि Amit Shah, second is the finance minister यानी निर्मला सीतारमन। आप मुझे थर्ड मेंबर का नाम बता दीजिए कि who is the third member in PM care fund. हाँ जी, name the third member in PM care fund. Okay, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, आपने याद रखना है। तीसरे मेंबर होते हैं यहाँ पर पीएम केयर फंड में डिफेंस मिनिस्टर, यानी अभी डिफेंस मिनिस्टर कौन है? राजनाथ सिंह, ठीक है। So Rajnath Singh is one of the third member of PM cares fund. Next हमारे पास safe pay for contactless debit card based payment, ठीक है। हमारे पास कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड के uh, यहाँ पर पेमेंट, यहाँ पर कंसेप्ट शुरू किया है किसने? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। ओके, थोड़ा सा बात कर लेते हैं। एक्चुअली जब आप कॉन्टैक्ट को बिना कॉन्टैक्ट के क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हो तो उसमें जो टेक्नोलॉजी यूज होती है वो याद रखना, दैट इज एनएफसी। पहली बात तो आप ये याद रखना, एनएफसी।
एनएफसी हमारे पास होता है नियर फील्ड कम्युनिकेशन। आपने देखा होगा कि बिना हमारे पास कार्ड स्वाइप किए हम क्या करते हैं, पेमेंट कर देते हैं कई बार क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से, तो उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज होता है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन का। एक चीज और मैं आपको बता दूं कि जहां पर आप कार्ड स्वाइप करते हो, ऐसी जगहों पर कमर्शियल शॉप्स पे कहीं भी जहां पर आपको कार्ड स्वाइप करने का ऑप्शन होता है, उनको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल। जहां पर आपको कार्ड स्वाइप करने का ऑप्शन मिलता है, that is known to be point of sale terminal. पहली बार हमारे पास क्या है कि इस तरह की फैसिलिटी, एक नई तरह की फैसिलिटी लॉन्च की गई है, और ये लॉन्च किसने की है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। बैंकिंग वाले बच्चों के लिए न्यूज इंपॉर्टेंट है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की अगर मैं बात करूं, if you talk about this particular bank IDFC First Bank, so ये बैंक हमारे पास कोई ज्यादा बैंक पुराना बैंक नहीं है। ये बैंक एस्टेब्लिश हुआ था 2015 में आफ्टर द आरबीआई अप्रूवल 2015 में। और इसके करंट एमडी कौन है, तो वैद्यनाथन, ठीक है, V Vaidyanathan. So he is the current MD of IDFC First Bank. इसके एम्बेसडर कौन है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के? अमिताभ बच्चन। चलिए आपसे क्वेश्चन पूछ लेता हूं कि 2015 में इसको अप्रूवल मिला था फ्रॉम आरबीआई। 2015 में हमारे पास आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को अप्रूवल मिला था, लेकिन एक्चुअली 2015 में दो बैंकों को अप्रूवल मिला था by the Bimal Jalan committee. Bimal Jalan committee ने दो नए बैंकों को अप्रूवल दिया था to work as a commercial bank. हाँ जी, दूसरे बैंक का नाम बताओ जरा जल्दी से, नेम द अदर बैंक. ओके, याद रखना दैट इज बंधन बैंक, ठीक है। बंधन बैंक और आईडीएफसी बैंक को हमारे पास अप्रूवल दिया था बिमल जलान कमेटी ने to work as commercial bank in India in the year 2015। Next हमारे पास Uday Kotak gets one year extension as the non executive chairman of I and FS. ये I and FS क्या है, ये हमारे पास अगर हम समझने की कोशिश करें स्टूडेंट, नाम से आपको काफी हद तक कुछ चीजें क्लियर हो जाएंगी। Infrastructure leasing and financial services, ये I and FS बहुत बड़े लेवल पर फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने का काम करती है। ये एजेंसी जो है हमारे पास, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है 1987 में एस्टेब्लिश हुई थी और भारत में जितने भी बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, जितने भी बिग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनमें कहीं ना कहीं इसकी इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को मिलेगी I and FS की। या तो फंडिंग ये कर रही होगी या कुछ ना कुछ काम उसमें ये कर रही होगी। तो अभी क्या हुआ है कि हमारे पास एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ठीक है, one year extension as a non executive chairman of ILFS, वो किसको अपॉइंट किया गया है, उदय कोटक को। Uday Kotak is the current chairman of Kotak Mahindra Bank, ठीक है। एक चीज और मैं आपको बता दूं स्टूडेंट आईएलएफएस को लेकर कि आईएलएफएस जैसा मैंने आपको बताया बड़े प्रोजेक्ट्स को इंडिया में एग्जीक्यूट करती है। जैसे रिसेंट आपको एग्जांपल देके बताता हूं, अभी भारत में इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट टनल इनॉग्रेट हुई थी, that is Shyama Prasad Mukherjee ठीक है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, ये हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर में टनल है और ये इंडिया की लॉन्गेस्ट टनल है। इसको किसने बनाया था? आईएलएफएस ने बनाया था। इसकी जो टोटल हमारे पास लेंथ है 9.2 किलोमीटर है। कौन से हाईवे पे सिचुएटेड है? एन एच फोर्टी फोर पे। याद रखना ये पॉइंट्स। तो लॉन्गेस्ट टनल भारत में कौन सी है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल जम्मू कश्मीर में है, एन एच फोर्टी फोर पे है, और टोटल जो इसकी लेंथ है दैट इज 9.2 किलोमीटर, 9.2 किलोमीटर, ओके। और कंस्ट्रक्ट किसने की थी? आईएलएफएस ने। तो उसके अब नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन एक साल के लिए फिर से कौन बन गए हमारे पास? वो हमारे पास बन गए हैं, हाँ जी, उदय कोटक, जो पहले से ही इस पोजीशन पे थे। एक्चुअली क्या था कि हमारे पास गवर्नमेंट ने इसको, इसका कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया था। पिछले साल क्या हुआ था कि आईएलएफएस में कुछ गड़बड़ियां दिखाई दी थी, फाइनेंशियल अनस्टेबिलिटी दिखाई दी थी। तो गवर्नमेंट ने क्या किया था कि हमारे पास कोई प्रॉब्लम <coughs> ना खड़ी हो, क्योंकि <coughs> सॉरी आईएलएफएस की हमारे पास आपको बता दूं कि 250 से ज्यादा सब्सिडरीज हैं, आईएलएफएस की दो ढाई सौ ज्यादा सब्सिडरीज हैं, तो कोई प्रॉब्लम देखने को ना मिले, इसलिए गवर्नमेंट ने इसका पूरा का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया, आईएलएफएस का कंट्रोल। नेक्स्ट हमारे पास first central minister to die of COVID nineteen. देखिए स्टूडेंट, आप यहां पर एक दो बातें ध्यान से समझ लीजिए। हमारे पास बेलगावी कंस्टिट्यूएंसी से जो एमपी थे, ठीक है, कौन? सुरेश अंगाड़ी, और हमारे पास minister of state for railways, इनकी डेथ हो गई है। पहली बार कोविड नाइनटीन से किसी यूनियन मिनिस्टर की डेथ हुई है। ऑल्दो आपको बता दूं कि भारत में और पूरे वर्ल्ड में लगभग एक मिलियन, पूरे विश्व में एक मिलियन से ज्यादा डेथ हो चुकी है कोविड नाइनटीन की वजह से। और चाइना, जहां से ये वायरस की शुरुआत हुई थी, वुहान से, पता होगा ना वायरस की शुरुआत कहां से हुई थी? वुहान से। तो इसीलिए तो हमारे पास डोनाल्ड ट्रंप इसे वुहान वायरस के नाम से एक तरह से डेजिग्नेट करते हैं। सो आप देखेंगे कि वुहान में ज़्यादा केसेस इतने बड़े लेवल पे नहीं देखने को मिले, चाइना में कैजुअलिटीज बहुत कम हुई, लेकिन पूरे वर्ल्ड में आप देखेंगे कि एक मिलियन से ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई। तो आपने याद रखना है, सुरेश अगाड़ी हमारे पास यूनियन मिनिस्टर थे जिनकी डेथ हुई है। पहली बार कोविड नाइनटीन से किसी यूनियन मिनिस्टर की डेथ हुई। कौन सी कंस्टिट्यूएंसी से? Belagavi constituency of Karnataka. Belagavi famous है स्टूडेंट, आपको बता देता हूं क्यों। नाइनटीन ट्वेंटी फोर में, 1924 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सेशन हुआ था वो ऐतिहासिक सेशन था जो कि बेलगावी में हुआ था, ठीक है। और इसको चेयर किसने किया था? उसको चेयर किया था महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। सो आपने याद रखना है कि हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि महात्मा गांधी ने कौन से हमारे पास कांग्रेस के सेशन को चेयर किया था, दैट इज 1924 सेशन, ठीक है। 39 सेशन भी इसको बोल देते हैं, एक्चुअली में 39 सेशन था ये। तो ये हमारे पास सेशन कहाँ हुआ था? बेलगावी में, in the year 1924। Next, world maritime day. So world maritime day observe किया गया ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को, ठीक है। सो देखिए डेट फिक्स नहीं है इसकी, ये ऑब्जर्व किया जाता है लास्ट थर्सडे ऑफ सितंबर, याद रखिएगा लास्ट थर्सडे ऑफ सितंबर को ये ऑब्जर्व किया जाता है। और इस बार जो लास्ट थर्सडे है वो हमारे पास पड़ा 24 सितंबर को, तो इसलिए जो, जो डेट है वो फिक्स नहीं है। हाँ, थीम याद रखेंगे sustainable shipping for a sustainable planet, ठीक है, sustainable shipping for a sustainable planet. Okay, अगर हम बात करें ये डे ऑर्गेनाइज किया जाता है by IMO, international maritime organisation. IMO की मैं बात कर लेता हूं। So IMO is a part of UN, ये संयुक्त राष्ट्र का ही एक अंग है, यूनाइटेड नेशन का पार्ट है, जिसको एस्टेब्लिश किया गया था 1948 में, ठीक है। जो हमारे पास शिपिंग होती है, मैरीटाइम शिपिंग होती है, उसको कहीं ना कहीं मैनेज करने का काम करता है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। चलिए एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूं, बहुत simple, where is the headquarter of IMO? IMO को हेडक्वार्टर कहाँ है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए, where is the headquarter of IMO? Okay, याद रखना हेडक्वार्टर है लंदन, ठीक है स्टूडेंट, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, London UK. Next, first medical devices park to be set up in Thiruvananthapuram. Thiruvananthapuram में देश का पहला मेडिकल डिवाइसेस पार्क एस्टेब्लिश किया जा रहा है। अब ये मेडिकल डिवाइसेस पार्क है क्या स्टूडेंट? देखिए जैसे आईटी पार्क होते हैं, समझने की कोशिश कीजिए, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। जैसे हमारे पास आईटी पार्क होते हैं, आईटी पार्क में क्या होता है, बहुत सारी आईटी कंपनीज जो हैं आके अपना सेटअप लगाती है और काम करना शुरू करती हैं। तो जो मेडिकल डिवाइसेस पार्क होगा तो यहां पर क्या होगा कि मेडिकल डिवाइसेस की प्रोडक्शन की जाएगी। गवर्नमेंट करेगी नहीं, गवर्नमेंट क्या करेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल करा देगी, सड़कें बना देगी, प्लॉट्स अलॉट कर देगी, और उसके बाद आपको मैं बता दूं कि फिर क्या होगा कि हमारे पास मेडिकल डिवाइसेस जो हैं वो कहीं ना कहीं बनने शुरू हो जाएंगे। और पहली बार भारत का जो मेडिकल डिवाइसेस पार्क बनेगा वो बनेगा तिरुवनंतपुरम में, Thiruvananthapuram that is in Kerala. Even ये भी प्रोजेक्शंस हैं कि जो देश का पहला स्पेस पार्क होगा, स्पेस पार्क का मतलब जहां पर स्पेस इक्विपमेंट और स्पेस से रिलेटेड जो भी हमारे पास रिक्वायरमेंट होती है उन सब के बारे में मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी, तो वो भी तिरुवनंतपुरम में बनाने का प्रोजेक्ट अभी है। लेकिन आपने याद रखना है कि मेड्स पार्क, ठीक है, पिनारी विजयन जो चीफ मिनिस्टर है हमारे पास, laid the foundation stone of one of the first medical devices park in the country, Meds Park. नाम याद रखेंगे मेड्स पार्क, और ये कहां पे बनना जा रहा है, तिरुवनंतपुरम केरला में, ठीक है। सीधा सीधा क्वेश्चन, ठीक है, Kerala also known as God's own country, ठीक है, टूरिज्म के लिए काफी फेमस कंट्री है, ठीक है। और अभी इसको अगर हम बात करें, अवार्ड भी मिला है, ठीक है, हमारे पास याद रखना केरला को अभी रिसेंटली अवार्ड भी मिला है, Kerala won the United Nation Integrated Task Force, ठीक है। हमारे पास क्या हुआ है कि यूएनआईटीएफ की तरफ से अवार्ड मिला है 2020। क्यों वही अवार्ड मिला है? क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करते हुए, एसडीजी बहुत बार बता चुका हूं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यूएन के गोल्स हैं, कितने गोल्स हैं? 17 गोल्स।
हर लेक्चर में इनके बारे में ऊपर कोई ना कोई बात आ जाती है। तो नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस को सही से टैकल करने के लिए स्टेट्स में केरला को ये अवार्ड मिला। तो केरला से रिलेटेड मेडिकल की दो न्यूज, नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस को इन्होंने अपने स्टेट में कंट्रोल किया, उसकी वजह से United Nation interagency task force की तरफ से इन्हें अवार्ड मिला। और दूसरा, भारत का जो पहला मेडिकल डिवाइसेस पार्क है मेड्स पार्क के नाम से, वो भी कहां पे बनने जा रहा है? तिरुवनंतपुरम केरला में। तो केरला से रिलेटेड ये दोनों न्यूज जो है वो याद रखना, दोनों मेडिकल सेक्टर से रिलेटेड कहीं ना कहीं न्यूज है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास RBI release technology vision on cyber security. तो आरबीआई ने क्या किया स्टूडेंट, ध्यान सुनिएगा, technology vision on cyber security for urban cooperative banks, UCB, urban cooperative banks को लेकर यहां पर एक विजन लॉन्च की है। तो आपने याद रखना है कौन से स्पेशलाइज्ड बैंकों को लेकर आरबीआई ने एक टेक्नोलॉजी विजन लॉन्च किया 2022 से 2023, so that is urban cooperative banks. RBI के बारे में आपको बेसिक नॉलेज तो होगी ही कि आरबीआई हमारे पास कब एस्टेब्लिश हुआ था, ऑन फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935, ठीक है। और नेशनलाइजेशन हुई थी कब, 1949 में। नेशनलाइजेशन कब हुई थी, 1949 में, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है आरबीआई का आज की डेट में, मुंबई में। और गवर्नर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कौन, शक्तिकांता दास। और अभी रिसेंटली एक और न्यूज क्या आई है कि अमिताभ घोष, अमिताभ घोष जो हैं, जो फॉर्मर गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, उनकी रिसेंटली डेथ हो गई है 90 इयर्स की एज में। तो आपको याद रखना है कि इनका शॉर्टेस्ट टाइम पीरियड था एज अ आरबीआई गवर्नर। तो आपने याद रखना है कि किस आरबीआई गवर्नर की रिसेंटली अभी डेथ हुई है, तो वो है अमिताभ घोष। ओके, चलिए एक छोटा सा पॉइंट और आप याद रखिएगा कि अभी तक आरबीआई की हिस्ट्री में आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे? फर्स्ट गवर्नर थे sir Osborne Smith. Note down कर लेना जिन बच्चों को नहीं पता, आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे? सर ओसबोर्न स्मिथ, ठीक है। ओके, आरबीआई की हिस्ट्री में अभी तक कोई फीमेल गवर्नर नहीं बने हैं, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। हमारे पास आरबीआई की हिस्ट्री में अभी तक कोई फीमेल गवर्नर नहीं बने। Next, indigenous, last news for the day student, indigenous microprocessor MOSHIK for IoT devices. IoT devices क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ये क्या होता है? देखो, जैसे हमारे पास जो आज की स्मार्ट वॉचेस हैं, आज की डेट में जो स्मार्ट गैजेट्स आते हैं, जैसे गूगल होम आता है हमारे पास, जो लाइट्स को ऑन ऑफ करता है आपके बोलने पे, ठीक है। तो इंटरनेट आईओटी थिंग्स के लिए एक स्पेशल हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया जिसका नाम है मोशिक। किसने बनाया है? आईआईटी मद्रास ने। जिस, जिसको किसने बताया बनाया है? रिसर्चर्स एट आईआईटी मद्रास। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है आईओटी डिवाइसेस के लिए। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूं कि पहला इंडिया का first indigenously built microprocessor, indigenous microprocessor built in India, Bharat का पहला स्वदेशी तकनीक से निर्मित माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? हाँ जी, तो आपको बता दूं, चलो ये क्वेश्चन इसका आंसर मैं खुद ही दे देता हूं कि India first indigenously built microprocessor था हमारे पास शक्ति, और इसको किसने बनाया था? IIT Madras. Same same organisation है, आईआईटी मद्रास ने ही इंडिया का पहला इंडिजीनियसली बिल्ट माइक्रो प्रोसेसर बनाया था जिसका नाम था आई शक्ति, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर शक्ति। चलो आपसे मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं, आप मुझे बता दो स्टूडेंट, माइक्रो प्रोसेसर में एक्यूमुलेटर का फंक्शन क्या होता है?
कंप्यूटर से रिलेटेड एक क्वेश्चन हो गया। अकमुलेटर का फंक्शन क्या होता है माइक्रोप्रोसेसर में? ठीक है, जल्दी से बता दो, फंक्शन ऑफ अकमुलेटर। ओके, याद रखना, to perform arithmetic and logical operation, to perform arithmetic and logical operation. तो स्टूडेंट ये था आज का वीडियो, आशा करता हूं आपको सब अच्छे से समझ आया होगा। ठीक है, हमसे जुड़े रहिए, do subscribe channel, press the bell icon. Thank you, have a nice day.